आज आप एक बहुत ही दुर्लभ पंछी का दर्शन करने जा रहे हैं। ये पंछी BALMIKI RAMAYANA में वर्णित है। महर्षि वाल्मीकि संध्या समय में नित्य क्रिया करने के लिए बाहर निकले थे। स्नान आदि के बाद वो शाम होने के पहले अपनी कुटिया में आ रहे थे तो उन्होंने देखा कि ये क्रौंची, इसे हिंदी में सारस भी कहते हैं, बहुत जोर से विलाप कर रही थी क्योंकि उसके पति को एक बहेलिए ने मार दिया था। महर्षि वाल्मीकि का हृदय, संत हृदय द्रवित हो गया और उन्होंने बहेलिए को श्राप दे बैठा और कहा कि कभी भी तुम्हारी आत्मा को शांति नहीं प्राप्त होगी। जिस तरह से प्रेमरथ क्रौंच के जोड़े को तूने जुदा कर दिया, उसके पति को मार दिए और उसकी पत्नी विलाप कर रही है, यही दशा तुम्हें भी प्राप्त होगी और तुम अनंत वर्षों तक अशांति को प्राप्त करोगे। महर्षि वाल्मीकि ने उसको श्राप दिया और श्राप देने के बाद वहाँ से चल बसे। उनके मन में ये बात बार बार आने लगी कि हमने ये क्या कर दिया। जो श्लोक है उसको मैं पढ़ता हूँ, ध्यान से सुनेंगे। बहुत ही दुर्लभ श्लोक है। अगर आपको BALMIKI RAMAYANA में मोहब्बत है, प्रेम है। मानिषाद प्रतिष्ठां, मानिषाद प्रतिष्ठां त्वमगमः शाश्वति शमा यत क्रौञ्च मिथुना देकमवधि मानिषाद प्रतिष्ठां। ऐ निषाद, ऐ बहेलिया, तुम्हें कभी भी शांति प्राप्त नहीं होगी। अनंत वर्षों तक तुम तड़पते रहोगे। मानिषाद प्रतिष्ठां त्वमगमः शाश्वति शमा यत क्रौञ्च मिथुनादेक मानिषाद प्रतिष्ठा त्वगमः शाश्वती समा। यत क्रौञ्च मिथुनादेकमवधि काममोहितम। ये क्रौंच प्रेम में काम से मोहित होकर के एक दूसरे से प्यार कर रहे थे और उस परिस्थिति में तुमने इसके पति को मार दिया। पूर्ण श्लोक पढ़ें, सुने। मानिषाद प्रतिष्ठां त्वमागमः शाश्वती समा। यत क्रौञ्चादि यद क्रौञ्चादि मिथुनादेक मवधिष्काम मोहितम मानिषाद प्रतिष्ठां त्वमगमः शाश्वती समा यत क्रौञ्च मिथुनादेक मवधि काम मोहितम। महर्षि वाल्मीकि के मुख से ये बातें निकल गईं और कि इसके एक एक अक्षर से एक एक हजार श्लोकों की रचना हुई, वही BALMIKI RAMAYANA बना। और यहीं से अहिंसा धर्म का, हमें पंछियों के प्रति, जीवों के प्रति मोहब्बत का एक बहुत बड़ा सबूत मिलता है कि क्यों वैष्णव धर्म में, क्यों हिंदुज़्म में मोहब्बत पंछियों से की जाती है, जीवों से की जाती है। इनकी हत्या तो दूर, इनके प्रति नफरत भी नहीं रखा जाता है। यही है BALMIKI RAMAYANA का संदेश जो हमारे समाज और हमारे जीवन।